कोली का विकेट हो या शेल मार्केट पटाक 30 सेकिंड में खबर डाउनलोड कीजे तक क्याँ रूस और यूक्रेन क्राइसिस के बीच बड़ी संख्या में बिहार के चात्र यूक्रेन में फसे हुए हैं ये चात्र बंबारी के बीच बंकर में रहकर किसी तरह अपनी जिंदगी बचाने को मजबूर हैं फसे चात्रों की नजरे बिहार सरकार पर टिकी हैं आखर कब बिहार सरकार उनकी बिहार वापसी के लिए परयाप्त कदम उठाएगी पूरे मामले पर मुखे मंतरे नितीश कुमार ने अब अपनी बात रखी है और एक के बाद एक तीन ट्वीट करके साफ कर दिया है कि बिहार सरकार इन शात्रों की घर वापसी के लिए गंफीर है नितीश कुमार ने ट्वीट किया इसके बाद नितीश कुमार ने ट्वीट किया कि इंद्र सरकार ने यूकरेन में फसे भार्तियों को वापस लाने के लिए विशेश विमान भेजने का फैसला लिया है इसके लिए कि इंद्र सरकार को धन्यवाद नितीश ने तीसरा ट्वीट भी किया कल यूकरेन से विहारवासियों को भी लेकर दो विमानों के मुंबई और दिल्ली में लैंड करने की सुचना मिली है राजसरकार ने निर्णे लिया है कि वहां से विहार आने वाले लोगों का संपूर्ण किराया राजसरकार देगी बता दे कि सीम नितेश के ये सभी ट्वीट शुक्रवार को आए जिसके बाद शात्र और छात्रों के परिजन ने राहत की सासली अपने दूसरे ट्वीट में सीम नितेश ने केंद्र की सराहना भी की है मालूम हो कि मुख्य मंत्री नितेश कुमार के निर्देश पर दिल्ली में बिहार की स्थानिक आयुप्द पलका सहनी ने विदेश मंत्राले से संपर्ख किया है इस मसले पर सूचना एवं जन संपर्ख मंत्री संजजा ने शुक्रवार को ट्वीट किया उन्होंने लिखा कि मुख्य मंत्री नितेश कुमार इस विशय को लेकर काफी गंभीरता से खुद मॉनीचर कर रहे हैं दिल्ली में इस्थानिक आयुप्द संबंधित दूतावास के अधिकारियों के साथ नियमित संपर्ख में हैं विध्यार्थियों को यूक्रेन और अन्य हिस्से से सुरक्षित लाने की गती को तेज करने पर लगातार संपर्ख में हैं विःार के अधिकारी विदेश मंत्राले के अधिकारियों के साथ काम कर रहे हैं ये प्रयास प्रक्रिया में है कि बिहार के विद्यार्थियों के यूक्रेन के पड़ोसी राज्य हंगरी, पॉलेंट, स्लोवाक, रिपब्लिक और रुमानिया के रास्ते बिहार निकाला जाए। बिहार की सरकार उन विद्यार्थियों के स्वजनों के साथ है जो यूक्रेन में फसे हैं मुख्यमंत्री नितिश और संजजा के ट्वीट के बाद उमीर यही है कि छात्रों के घर वापसी का रास्ता साफ हो और सुरक्षित सभी छात्र बिहार पहुंच जाएं बिहार की खबरों के लिए आप देखते रहें बिहार का